Hi everyone, this is Robin और मैं स्टार्ट करूंगा आपके साथ इस सेशन में biology के इस परफेक्ट सेशन को। I hope आपको इस सेशन बहुत फ़ायदेमंद लगेगा। हर क्वेश्चन के साथ आपको एक्सप्लेनेशन डिटेली मैं देने की कोशिश करूंगा। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी। My name is Robin. तो चलिए हम पहले क्वेश्चन के साथ अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है आपके साथ, which is the biggest single celled organism. तो सबसे बड़ा एकल कोशिका वाला जीव निम्नलिखित दिए गए ऑप्शन में से कौन सा है, तो ये आपको बताना है। तो देखिए, वर्ल्ड का लार्जेस्ट सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म क्या है? एक एक्वेटिक, एक्वेटिक एल्गा है जिसका नाम क्या है आपका? काउलेरपा टॉक्सीफोलिया। तो ये है आपका वर्ल्ड का लार्जेस्ट सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म। अब इसकी मैं बात करूं तो ये क्या है आपका? सिंगल सेल्ड है, सिंगल सेल्ड है। ये क्या कर सकता है? इसकी लेंथ आपकी सिक्स्थ से लेके बारह इंचेस तक लेंथ में इम्प्रूव कर सकती है। तो ये हो जाता है आपका वर्ल्ड का बिगेस्ट सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म। अभी हाल फिलहाल में काफ़ी रिपीटेड वे में ये पूछा गया था, तो मैंने सोचा आपको इसके साथ डिटेल वे में डिस्कस किया जाए। तो ये हो जाएगा आपका काउलप्रेपा टॉक्सीफोलिया। नेक्स्ट है आपका which one of the following is the infective stage of the malaria parasite, यानी कि निम्नलिखित में से मलेरिया परजीवी की रोगजनक अवस्था है। ऑप्शन को ध्यान से समझना है और चीज़ों की टर्मिनोलॉजी को भी समझना है। अगर देखिए मैं ह्यूमंस की बात करूं तो जो इनएक्टिव, इनफेक्टिव स्टेज होती है मलेरिया की, वो होती है आपकी स्पोरोजॉइट। अब मैं इस स्पोरोजॉइट की बात करूं, ये क्या होते हैं आपके स्मॉल होते हैं। अब इनकी जो शेप होती है वो होती है स्पिंडल शेप, स्पिंडल शेप में ये होते हैं। अब इसके साथ क्या होता है, ये आपके मोटाइल फॉर्मेशन रखते हैं जिसमें पैरासाइट्स को यूज़ किया जाता है। अब इसके अंदर अगर मैं बात करूं ये किसके अंदर पाए जाते हैं, ये पाए जाते हैं सलाइवा में, और किसके सलाइवा में? इन्फेक्टेड फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटोज। तो ये हो गया आपका स्पोरोजॉइट, जो कि क्या होता है, एक इन्फेक्टेड स्टेज होती है मलेरिया पैरासाइट की। तो ऑप्शन हो जाएगा आपका यहाँ से फोर्थ। नेक्स्ट है एंजाइम्स क्या होते हैं। तो देखिए आसान क्वेश्चन है, रिपीटेड वे में एग्जाम में पूछा भी जाता है कि एंजाइम्स को किस तरीके से आप डिवाइड कर सकते हैं। तो अगर मैं एंजाइम की बात करूं आपसे, तो एंजाइम्स को आप प्रोटीन्स में भी डिवाइड कर सकते हैं, और इन्हें आप किस में डिवाइड कर सकते हैं, बायोलॉजिकल, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट में भी, बायोलॉजिकल कैटलिस्ट में भी आप इन्हें डिवाइड कर सकते हैं। अब अगर देखिए मैं कैटलिस्ट की बात करूं तो कैटलिस्ट क्या होते हैं, ये आपके केमिकल रिएक्शंस को तेज़ करने का काम करते हैं, यानी कि उसको एक्सेलरेट करने का काम करते हैं। अब मैं उनकी बात करूं जो मॉलिक्यूल्स जिन पर आपके एंजाइम्स क्या करते हैं, एक्ट करते हैं, उन्हें आप बोलते हैं क्या, सबस्ट्रेट्स। जिन पर आपके एंजाइम क्या करते हैं, एक्ट करते हैं, उन्हें आप बोलते हैं सबस्ट्रेट्स। और जो एंजाइम कन्वर्ट करते हैं, कन्वर्ट करते हैं सब्सटेंस को डिफरेंट मॉलिक्यूल्स में, उन्हें आप क्या बोलते हैं, प्रोडक्ट्स बोलते हैं।
उन्हें आप बोलते हैं प्रोडक्ट्स। तो एंजाइम क्या होते हैं आपके? प्रोटीन होते हैं प्लस आपके बायोलॉजिकल कैटलिस्ट होते हैं। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो एज प्रोटीन्स। नेक्स्ट है which one of the following is both a local anaesthetic as well as a stimulant. तो निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्तेजक और एक स्थानीय संवेदनाहारी दोनों हैं? तो देखिए आंसर आप कर सकते हैं अगर आप यहाँ से करना चाहें। मैं बात करता हूँ आपसे कोकेन की। कोकेन की मैं बात करता हूँ तो कोकेन क्या है आपका? बोथ आपका ये एनेस्थेटिक में भी यूज़ होता है और इसके साथ साथ आप इसे स्टिमुलेंट में भी यूज़ करते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर कोकीन। अब इसके साथ मैं कोकेन के बारे में और बात करूँ, ये आपका पावरफुली एडिक्टिव स्टिमुलेंट है जिसे आप ड्रग के रूप में लोगों में देखते हैं, जो कि कोका प्लांट से लोग निकालते हैं। यूजुअली कोका प्लांट से इसे निकाला जाता है। अब इसके साथ कोकेन क्या करता है, ये इंक्रीज कर देता है level of natural chemical messenger. कौन सा मैसेंजर होता है ये आपका? डोपामाइन। ये आपका ब्रेन पर जाकर अटैक करता है और इसके बाद क्या होता है, इसी की वजह से जो रिलेटेड इफेक्ट्स होते हैं वो आपके मूवमेंट में, कंट्रोलेशन में प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। तो ये होता है आपका एनेस्थेटिक एंड स्टिमुलेंट के रूप में दोनों में कौन यूज़ किया जाता है, कोकेन। नेक्स्ट है आपका ब्रांच ऑफ biology जो कि डील करती है एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिजम्स, यानी कि जीव विज्ञान की वो शाखा जिसमें विलुप्त जीवों का अध्ययन किया जाता है। तो देखिए बहुत ही आसान है, ये हो जाएगा आपका पैलियोन्टोलॉजी। तो ये आपका ऑप्शन नंबर फोर देगा पैलियोन्टोलॉजी। अब इसमें क्या करते हैं आप, एंशिएंट लाइफ की बात करते हैं। एंशिएंट लाइफ की बात करते हैं जहाँ पर जो ऑर्गेनिजम्स होते हैं वो ऑलरेडी एक्सटिंक्ट हो चुके होते हैं। ये किससे डील करता है, ये आपके एक्सटिंक्ट ऑर्गेनिज्म से डील करता है जो कि पहले आपके मिलियंस ऑफ ईयर पहले प्रेजेंट हुआ करते थे। तो ये हो गया आपका पैलियोन्टोलॉजी, यानी कि जीव विज्ञान की वो शाखा जहाँ पर विलुप्त जीवों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है आपका which of the following pairs has open type of circulatory system. तो निम्नलिखित युग्मों से किसके पास खुला परिसंचरण तंत्र होता है? तो आपको बताना है, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है और रिपीटेड वे में एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। मैंने बात करी है ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम। तो देखिए cockroach and silver fish, cockroach और सिल्वर फिश की अगर मैं बात करता हूं तो इन दोनों के ही अंदर पाया जाता है आपका ओ टी सी एस, यानी कि open type of circulatory system. अब देखिए open type of circulatory system क्या होता है आपका, बेसिकली मॉल्यूसिस और आर्थ्रोपोड्स में पाया जाता है। अब यहाँ पर मैं बात करूँ both cockroach and silver fish, ये क्या है आपके open type of circulatory system रखते हैं। इसके साथ साथ ये जो सर्कुलेटरी सिस्टम होता है इसके अंदर जो आपका ब्लड फ्लोइंग होता है वो आपका थ्रू ओपन स्पेसेस होता है, जिन्हें आप क्या बोलते हैं, लैकुने एंड साइनसेस। देखिए पेन यहाँ सही से नहीं चल रहा है, साइनसेस, लैकुने एंड साइनसेस बोलते हैं, जहाँ पर ये आपका ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम में ब्लड फ्लो होता है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कि इन दोनों स्टेटमेंट को देख करके भाई कौन सा कथन यहाँ पर सत्य है। पहला है quinine is used in the treatment of malaria. तो देखिए हाल फिलहाल में बहुत ही न्यूज़ में है, आपने देखा होगा हाइड्रोक्लोरोक्वीन में बात करी गई है इसकी। सेकंड है it is obtained from the bark of cinchona. अब सिंकोना जो ट्री है उसकी बार्क से इसे क्या किया जाता है, ऑब्टेन किया जाता है। हिंदी में भी आपको लिखा है कि भाई क्विनाइन एक्चुअली में बोलते हैं किसको, क्विनाइन को। अब मलेरिया के उपचार में से प्रयोग किया जाता है, पहला कथन हो गया। इसको सींचो यानी कि सिंकोना की छाल से प्राप्त किया जाता है, दूसरा ये हो गया। तो देखिए मैं आपसे बात करता हूँ आपके कुनैन की यानी कि कुनाइन की। इसकी बात जब मैं करता हूँ तो ये क्या होते हैं आपके एल्कलॉइड होते हैं। ये होता है आपका एल्कलॉइड होता है जिसे आप फीवर को रिड्यूस करने में, उसके साथ साथ वर्क करता है ये आपका अगेंस्ट मलेरिया से लड़ने में, उसके साथ ये आपका पेन से लड़ने में भी मदद करता है और ये स्वेलिंग से भी फाइट करता है। तो ये होता है आपका इन सभी चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर आपका पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट हो गया। अब इसके साथ साथ ये जो सिंकोना फैमिली ऑफ ट्रीज होते हैं उनके ऊपर पाया जाता है ये आपका क्विनाइन, ठीक है। तो यानी कि आप ये भी बोल सकते हैं कि भाई इसे ना बार्क ऑफ सिंकोना से ऑब्टेन किया जाता है, यानी कि दोनों ही स्टेटमेंट आपके यहाँ से करेक्ट हो गए। लेकिन एक चीज़ यहाँ पर याद रखनी है कि ये मोर एक्सपेंसिव होता है जहाँ पर आप इन्हें एक्चुअली में ट्रीज से ऑब्टेन करते हैं। तो यानी कि वो जो प्रोसीजर है उससे रिलेटेड बात मैं कर रहा हूँ, बट एक्चुअली में जो स्टेटमेंट मैंने दोनों आपको यहाँ पर बताई दोनों ही क्या है आपके करेक्ट हैं। नेक्स्ट है आपका pollination by wind is known as. तो हवा के कारण होने वाले परागण को किस नाम से जाना जाता है, क्वेश्चन में आपसे ये पूछा गया है। तो देखिए हवा के कारण जो होने वाला पॉलिनेशन होता है उसे हम बोलते हैं एनिमोफिली। एनिमोफिली बोला जाता है या फिर आप इसे विंड पॉलिनेशन भी बोल देते हैं। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है विंड पॉलिनेशन यानी फिर आप इसे एनिमोफिली भी बोलते हैं। ये किस तरीके का फॉर्म होता है, पॉलिनेशन होता है जहाँ पर आपके पोलन क्या होते हैं, डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं विंड के द्वारा, तो अलग अलग बिखर जाते हैं ये विंड के द्वारा ये पॉलिनेशन में। नेक्स्ट है आपका which one of the following is responsible for blue baby syndrome. तो निम्नलिखित में से कौन सा ब्लू बेबी सिंड्रोम के लिए उत्तरदायी है यानी कि रिस्पॉन्सिबल है। तो देखिए काफ़ी बार ये भी रिपीटेड वे में एग्जाम में पूछा गया है। तो नाइट्रेट्स बेसिकली रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके ब्लू बेबी सिंड्रोम में। अब मैं बात करता हूं आपसे ब्लू बेबी सिंड्रोम की। तो ब्लू बेबी सिंड्रोम को अगर आप बात करेंगे तो पहले तो आपको ये क्लियर हो गया कि आपका नाइट्रेट के द्वारा होता है, नाइट्रेट्स के द्वारा ये हो गया। अब ये एक्चुअली में फैलता है आपका ड्रिंकिंग वाटर्स के थ्रू, ये फैलता है आपका ड्रिंकिंग वाटर्स के थ्रू, जिससे आपका मैथमोग्लोबिनिमिया हो जाता है, ठीक है। अब इसके साथ साथ अगर मैं नाइट्रेट्स की बात करूँ, अगर ड्रिंकिंग वाटर में इनकी मात्रा बढ़ जाती है तो ये ब्लड कैरी ऑक्सीजन की एबिलिटी को एक्चुअली में डिक्रीज कर देती हैं और उसी वजह से आपका बन जाता है ये ब्लू बेबी सिंड्रोम।
नेक्स्ट है which one of the following is responsible for blue baby syndrome. तो देखिए, अच्छा सॉरी मैंने गलत ले लिया है, ये मैंने दोबारा रिपीट कर लिया है, बट हिंदी में लिखा है सही। मनुष्यों के शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? तो देखिए ये तो आसान है, फेमर होती है। या आपने भी एग्जाम में काफ़ी बार देखा होगा, अगर नहीं पता है तो फेमर क्या होती है आपकी सबसे बड़ी होती है, और ये कहाँ पर होती है? आपकी थाई बोन होती है, ये आपकी थाई बोन होती है। इसके बाद आपकी यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो टिबिया, ये टिबिया आपकी इसके बाद आएगी जो कि क्या होती है आपकी शिन बोन, ये आपकी होती है शिन बोन। इसके बाद मैं बात करूँगा फाइबुला की, फाइबुला होती है आपकी लोअर लेग में, ये होती है आपकी लोअर लेग में, और उसके बाद आपकी आएगी हैमरस, ये होती है आपकी अपर आर्म में, अपर आर्म में। सो ये था आपका biology का सेशन। I hope आपको ये सेशन फ़ायदेमंद लगा होगा। अगर पसंद आया तो please do like it, share करें सेशन को अपने फ्रेंड्स के साथ, सब्सक्राइब करें चैनल को। Telegram और Instagram के पेज को जाकर जरूर फॉलो करें, जहां पर इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिंक एंड notifications आपको मिलते रहते हैं। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं कुछ और क्लासेस के साथ। अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.